हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। निष्ठा प्रशिक्षण के अंतर्गत 18 मॉड्यूल का प्रशिक्षण होना है और 18 प्रशिक्षण के पश्चात ऑनलाइन एक परीक्षा आयोजित की जाएगी और आयोजित परीक्षा जो होगी वो इन्हीं मॉड्यूल्स की सामग्री के अंतर्निहित की जाएगी। इसी के सापेक्ष हम एक श्रृंखला लेकर आ रहे हैं और उस श्रृंखला की इस कड़ी में इस वीडियो से आपसे जुड़ना चाहते हैं। अपेक्षा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी। पसंद आने पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा बराबर में बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और हाँ, शेयर भी करें क्योंकि शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। अब हम चलते हैं आपके टॉपिक की तरफ। निष्ठा प्रशिक्षण Module 8 पर आधारित डायरी, निष्ठा प्रशिक्षण Module 8 पर आधारित नोट्स, निष्ठा प्रशिक्षण आधार Module 8 पर मुख्य बिंदु। निष्ठा प्रशिक्षण Module 8 पर्यावरण अध्ययन का शिक्षा शास्त्र। पहला प्रश्न है, निष्ठा इस मॉड्यूल का क्या उद्देश्य है? इस मॉड्यूल को पढ़ने के बाद आप सक्षम होंगे प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का एकीकृत पाठ्य पाठ्यचर्या क्षेत्र के रूप में महत्व समझने में, इस मॉड्यूल के उद्देश्यों को संबंध पाठ्यचर्या की संकल्पना और उद्देश्य के साथ जोड़ने में, पाठ्य पुस्तक में संकल्प नाम, संकल्प नाम और मुद्दा, मुद्दों का पता लगाने और कक्षा में उनके संप्रेषण की विभिन्न पद्धतियों के बारे में जानने हेतु। नंबर चार, परीक्षा के लिए बच्चों के लिए उनके संदर्भ और आवश्यकताओं के अनुसार विशिष्ट अधिगम अनुभव का योजनाओं और रूपरेखा तैयार करने में। नंबर पाँच, शिक्षा सभी शिक्षार्थियों को शिक्षण और अधिगम के आमने सामने और दूरस्थ पद्धति दोनों तरह से सार्थक रूप से जोड़ने के लिए शिक्षा सीखने की परिस्थितियों को व्यवस्थित करने में। और नंबर छः, पर्यावरण अध्ययन में सीखने के प्रतिफलों के साथ देखने की प्रगति का मिलान करने के लिए विभिन्न आकलन कार्य नीतियों के उपयोग करने में। अब चलते हैं प्रश्न नंबर दो, इस मॉड्यूल की सामग्री की रूपरेखा क्या है? निम्नलिखित हैं। नंबर एक, पर्यावरण अध्ययन का परिचय, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति, संकल्प और कार्यक्षेत्र, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या को समझना, पाठ्य पर्यावरण अध्ययन शिक्षा शास्त्रीय आयाम। नंबर पाँच, पर्यावरण अध्ययन में सीखने के अनुभवों का नियोजन, सर्जन और आयोजन।
प्रश्न नंबर तीन हमारा, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन सीखने के प्रतिफल क्या हैं? उत्तर है इसका, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत यह विचार किया जाता है कि बच्चों को उनके परिवेश की वास्तविक परिस्थितियों से अनुभव दिए जाएं, जिससे वे उनसे जुड़ें, उनके प्रति जागरूक हों, उनके समझ को समझें और प्राकृतिक, भौतिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक एवं वर्तमान पर्यावरण मुद्दों के प्रति संवेदनशील बने। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 संपूर्ण प्राथमिक स्तर पर सीखने के सिखाने की प्रक्रिया हेतु एकीकृत एवं थीम आधारित उपागम की सिफारिश करता है। प्रश्न नंबर चार है हमारा, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यचर्या के अनुसार प्राथमिक स्तर पर बच्चों से क्या अपेक्षा की जाती है? अपेक्षा निम्न की जाती है। नंबर वन, वे परिवार, पेड़ पौधों, जीव जंतु, भोजन, जल, यात्रा एवं आवास जैसे दिन प्रतिदिन के जीवन से जुड़े विभिन्न विषयों, थीम के वास्तविक अनुभव द्वारा अपने आसपास विस्तृत परिवेश के प्रति जागरूक हों। वे अपने आसपास के परिवेश के प्रति स्वाभाविक जिज्ञासा एवं रचनात्मक का पोषण करें। उनमें आसपास के परिवेश में उपलब्ध प्राकृतिक, भौतिक, मानव संसाधनों के प्रति संवेदनशीलता का विकास हो। प्रश्न नंबर पाँच हमारा, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यचर्या को समझना क्या है? उत्तर है इसका, बच्चों को पाठ्यक्रम संबंधी अपेक्षाओं और कक्षा और सीखने के प्रतिफलों को प्राप्त करने में समय मदद करने के लिए पाठ्यचर्या सामग्री, पाठ्यक्रम, पाठ्य पुस्तकों और अन्य पूरक सामग्री आदि को उनके आसपास बुना जाना चाहिए और किसी भी कक्षा में संप्रेषण या सीखने का कोई भी अनुभव उपलब्ध कराने के दौरान शिक्षा शास्त्रीय पहलुओं में भी इसका ध्यान रखना चाहिए। प्रश्न नंबर छः हमारा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 द्वारा दिए गए मार्गदर्शी सिद्धांत कौन से हैं? इसका उत्तर है मार्गदर्शी सिद्धांत एनसीएफ 2005 निम्नलिखित हैं। नंबर वन, ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना। दो, सुनिश्चित करना कि सीखना रखने के तरीके तरीकों से दूर हो। तीन, बच्चों को पाठ्य पुस्तक तक सीमित न रखकर उनके समग्र उनके समग्र विकास के पाठ्यचर्या को समृद्ध करना। और नंबर चार, परीक्षाओं को अधिक लचीला बनाना और कक्षा जीवन से एकीकृत करना। नंबर पाँच, देश की लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था के भीतर सरोकारों को ध्यान में रखते हुए एक सुविज्ञ और अभिभावी पहचान विकसित करना। प्रश्न नंबर सात है हमारा, एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम कितने सामान्य थीमों के आसपास बुना गया है? इसका उत्तर है, एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम छह सामान्य थीमों के आसपास बुना गया है, जैसे परिवार एवं मित्र, इसमें बहुत सी उप थीम हैं, जैसे संबंध, कार्य और खेलना, पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि। नंबर दो, भोजन। तीन, आवास। चार, जल। पाँच, यात्रा। छः, चीज़ें जो हम बनाते हैं, करते हैं, जो बच्चों के जीवन और उनके आसपास के परिवेश से घनिष्ठ संबंध को प्रतिबिंबित करते हैं। प्रश्न नंबर आठ है हमारा, जल संसाधनों में पीने योग्य और न पीने योग्य दोनों जल होते हैं, क्या यह सत्य है? हाँ, यह सत्य है। प्रश्न नंबर नौ है हमारा, जल संसाधन प्राकृतिक और मानव निर्मित दोनों होते हैं, क्या यह सत्य है? हाँ, यह सत्य है। प्रश्न नंबर दस है हमारा, पाठ्यचर्या अपेक्षाएँ और सीखने के प्रतिफल में क्या अंतर है? इसका उत्तर है, पाठ्यचर्या की अपेक्षाएँ एक विशेष पाठ्यचर्या क्षेत्र के व्यापक उद्देश्य हैं जो सीखने के एक विशेष स्तर को पूरा करते हैं, जबकि सीखने के प्रतिफल विभिन्न अंतराल पर पाठ्यचर्या की अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए जांच स्थल या मापदंड हैं। नंबर दो, पाठ्यचर्या की अपेक्षाएँ संपूर्ण स्तर के लिए होती हैं, जबकि सीखने के प्रतिफलों को कक्षावार किया जाता है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पर्यावरण अध्ययन सीखने के प्रतिफल क्या हैं? इसका उत्तर है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत यह विचार किया जाता है कि बच्चों को उनके परिवेश की वास्तविक परिस्थिति परिस्थितियों से अनुभव दिया जाए, जिससे वह उनसे जुड़े उनके प्रति जागरूक हों, उनके महत्व को समझें और प्राकृतिक, भौतिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक एवं वर्तमान पर्यावरण मुद्दों के प्रति संवेदनशील बने। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 संपूर्ण प्राथमिक स्तर पर सीखने सिखाने की प्रक्रिया हेतु एकीकृत एवं थीम आधारित उपागम की सिफारिश करता है। प्रश्न नंबर तेरह हमारा, क्या आप एक निर्मित परिवर्तन देख सकते हैं? उत्तर है, पर्यावरण अध्ययन में पाठ्यक्रम का जाल तीसरी कक्षा से बाहर की ओर बढ़ता है और स्वयं से शुरू करके अपने परिवार को शामिल करते हुए फिर पड़ोस, फिर अपने इलाके और फिर उसके आगे भी संकल्पनाओं की बढ़ती जटिलता के साथ बच्चों की अपनी दुनिया की समझ को धीरे धीरे बढ़ाता है, ताकि जब बच्चा कक्षा पाँच में पहुंचता है तब तक वह खुद को एक व्यापक संदर्भ में स्थानीय और विश्व स्तर पर बड़े समुदाय के हिस्से के रूप में देख पाता है। प्रश्न नंबर चौदह है इसका, पर्यावरण अध्ययन में शिक्षण अधिगम की कार्य नीतियाँ और संसाधन। इसका उत्तर है, सीखना एक सीधी आदान प्रदान प्रक्रिया नहीं, परंतु बच्चों को उनके वर्तमान संदर्भ में चीज़ों को समझाने की आवश्यकता है। विविध पृष्ठभूमि के कारण बच्चे अपने सामाजिक दुनिया में विभिन्न प्रकार के बोध के साथ बड़े होते हैं। बच्चे स्वभाव से जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, जो अपनी जांच की पड़ताल, अपनी उनकी उनकी जांच पड़ताल की ललक और इन प्रश्नों से व्यक्त होती है कि जिस तरह से चीज़ें होती हैं वे उसी तरह से क्यों होती हैं, देखना कैसे होता है। इस पर समकालीन अनुसंधान इस पर जोर देते हैं कि सभी बच्चे ज्ञान और निश्चय प्राप्त करता नहीं होते, बल्कि वे चीज़ों को चयन सीखने में सक्षम होते हैं। प्रश्न नंबर फिफ्टीन है हमारा, परियोजनाएँ। परियोजनाएँ क्या हैं इसकी सीखने की? परियोजनाएँ सीखने का एक महत्वपूर्ण साधन होती हैं, जिन्हें विद्यार्थी अकेले यह समूह में करते हैं और इन समूह और इन पर स्कूल में या घर पर काम कर सकते हैं। परियोजनाएँ विषयवार या अध्यायवार हो सकती हैं, परंतु शिक्षक के लिए यह महत्वपूर्ण हो सकती हैं। केवल परियोजनाओं की योजना तथा रूपरेखा तैयार करने में विद्यार्थियों को शामिल करें। उदाहरण के लिए अपने माता-पिता और दादा-दादी के समय जल की उपलब्धता के विषय में पता करें और वर्तमान स्थिति से उसकी तुलना करें। प्रश्न नंबर सिक्सटीन है, परिचर्चा से कैसे अधिगम करें। परिचर्चा समूह व्यवस्था में सामाजिक आदान प्रदान के माध्यम से सीखने में मदद करती है। ज्ञान का सार्थक सर्जन तब होता है जब विचार और अनुभव दूसरों के साथ परिचर्चाओं के माध्यम से साझा किए जाते हैं। पर्यावरण अध्ययन के कई अध्ययनों में बच्चों को कक्षा में अपने साथी समूह और शिक्षकों के साथ परिचर्चा करने के समुचित अवसर हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्रयोग और अन्वेषण से कैसे सीखें। प्रयोग करना और अन्वेषण करना बच्चों को छान, छा, खोजबीन करने, निरीक्षण करने, सर्जन करने, परिचर्चा करने, विवेचनात्मक रूप से सोचने, वर्गीकरण करने, विश्लेषण करने, कारण पता लगाने और निष्कर्ष निकालने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में बहुत अधिक प्रयोग दिए गए हैं, जिनमें बच्चे गतिविधियों को स्वयं कर सकते हैं और अपने आप लोगों से सीख सकते हैं। उदाहरण के लिए क्या करता है, क्या करता है और, और अपने आप लोगों से सीखते हैं। उदाहरण के लिए क्या करता है और क्यों डूबता है, क्या खुलता है, क्या नहीं, अपने आप बच्चों को गतिविधियों से संबंधित संसाधन प्रदान करके क्या उनकी व्यवस्था संबंधित सुझाव देकर गतिविधियों को सहेज सकते हैं।
प्रश्न नंबर अठारह, सर्वेक्षण और साक्षात्कार के द्वारा कैसे सीखा जा सकता है? सर्वेक्षण सार्थक अंतर्दृष्टियाँ उत्पन्न करने के लिए जानकारी पाने, एकत्रित करने और उपयोग करने हेतु बच्चों को भाग लेने में मदद करता है। बच्चों को अपने आप प्रश्न बनाने, अपने आसपास के लोगों को साक्षात्कार करने और दी गई समस्या, कार्य से संबंधित परीक्षणों को इकट्ठा करने और एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सकता है। इससे उन्हें आसपास की समस्याओं के बारे में प्रत्यक्ष और अनुभव प्राप्त करने और अधिक सीखने में मदद मिलती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, अनुभव साझा करना से कैसे सीखते हैं? बच्चों को अपने आप को मुक्त करने, मुक्त रूप से व्यक्त करने में मदद करने के लिए शिक्षक ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न कर सकता है जहाँ प्रत्येक बच्चा झिझक बिना विचार साझा करना चाहता हो। अभिव्यक्ति के अवसर मौखिक, लिखित, चित्रकार बन, चित्र बनाकर या अन्य कोई भी हो सकते हैं। उदाहरण के लिए जल की उपलब्धता के बारे में चर्चा करते समय बच्चों से पूछा जा सकता है कि उनके अपने घर में जला, जल में, उनके अपने घर में जल कैसे मिलता है। प्रश्न नंबर बीस, भूमिका निर्वाह के द्वारा कैसे अधिगम किया जा सकता है? उत्तर है, भूमिका निर्वाह बच्चों को कुछ वास्तविक और काल्पनिक पात्रों का अभिनय करने में मदद करता है, जो न केवल उनके आत्मविश्वास के सर्जन बल्कि ऐसे पात्रों के मूल्य और भूमिका उनसे अंतर्दृष्टि प्राप्त करने में मदद करता है। यह उन संदर्भों को आत्मसात करने में सक्षम बनाता है। उदाहरण के लिए पड़ोस में एक सूखते पुनर्जीवित जलाशय, कुआं, झील, तालाब को देखने जाना और लोगों से इसके बारे में पता करना, ये भूमिका निर्वाह है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निर्वाह अध्ययन में शिक्षण अधिगम के लिए सीखने के संसाधन। बच्चे विभिन्न तरीकों से सीखते हैं, इसलिए सीखने के विभिन्न संसाधनों का उपयोग करके उन्हें सीखने के विभिन्न अवसर उपलब्ध कराना महत्वपूर्ण है। यद्यपि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक के बच्चों के आसपास के पर्यावरण पर केंद्रित है, जिनमें प्राकृतिक, भौतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश शामिल हैं, फिर भी पाठ्य पुस्तकों को ज्ञान का एकमात्र स्रोत नहीं होना चाहिए, बल्कि विभिन्न अन्य संसाधनों जो शिक्षकों और बच्चों को, बच्चों दोनों को ज्ञान का सर्जन करने के लिए मदद करते हैं और बच्चों को वास्तविक जीवन की छानबीन करने और उनसे जुड़ने के अवसर देते हैं का प्रयोग करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, पर्यावरण अध्ययन में सीखने के अनुभवों का नियोजन और सर्जन कैसे करें? इसका उत्तर है, पर्यावरण अध्ययन में पाठ्यचर्या संबंधी अपेक्षाओं, शिक्षा शास्त्रीय आयामों और सीखने के परिणामों के बीच एक कड़ी स्थापित करने के लिए पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम की थीम जल को लें। पृथ्वी पर सभी प्रकार के जीवों के जीने के लिए पानी एक महत्वपूर्ण संसाधन है। कोई भी वर्ग, क्षेत्र या भूभाग हो, जल से संबंधित संकल्पनाएं और मुद्दे एक जैसे हैं। पृथ्वी पर सभी एक जैसे समस्याएं मिलेंगी, एक संकल्पनाएं मिलेंगी। इसलिए यह विभिन्न पर्यावरण संकल्पना और मुद्दों को समग्र रूप से समझने में मदद कर सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, जल उपलब्धता पद्धति और वितरण। जल के स्रोतों के बारे में बच्चों की अपनी समझ है, क्योंकि वह उनको उन जाने पहचाने स्थानों से जोड़ते हैं जहां उन्हें जल देखने, उपयोग करने के लिए मिलता है। और कुछ बच्चे जल के स्रोत के बारे में कुछ वैकल्पिक ढांचा और वैकल्पिक अवधारणाओं के बारे में बात कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जल वैज्ञानिक सिद्धांत और प्रक्रियाएं। टॉपिक है, उत्तर है, अपने विशिष्ट रासायनिक संगठन के कारण जल अपने विशेषताओं जैसे अवस्था, रंग, स्वाद और निर्भरता के संदर्भ में सार्वभौमिक और अद्वितीय है। इस कारण यह विभिन्न वैज्ञानिक पद्धति को पूरा करना और सिद्धांतों का पता लगाने के लिए उत्कृष्ट अवसर प्रदान करता है। बहुत कम उम्र से ही बच्चों को अपने दैनिक जीवन में जल में तैरने और घूमने के जैसे अनुभव मिलने लगते हैं। Question number twenty three, question twenty four, जल सांस्कृतिक सांस्कृतिक पहलू है। टॉपिक, प्राचीन काल से विभिन्न क्षेत्रों, धर्मों में विभिन्न अनुष्ठानों और नीतियों में जलाशय, नदियों की पूजा, जल की भूमि भूमिका हमारी संस्कृति का अभिन्न अंग रही है। यह बच्चों की सामाजिक संस्कृति दुनिया को प्राकृतिक दुनिया से जोड़ने और प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए उन्हें संवेदनशील बनाने के लिए पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, जल संरक्षण एक पर्यावरणीय सरोकार है। टॉपिक, उत्तर, जल हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यह सभी जीवित, सभी को जीवित रखता है और हमारे दैनिक कार्यों के लिए भी आवश्यक है। परंतु इसका एक दुर्लभ और मूल्यवान संसाधन होने के कारण बच्चों को न केवल इसके प्रति संवेदनशील बनाने की आवश्यकता है, बल्कि इसके संरक्षण के लिए कार्रवाई करने हेतु उन्हें सक्षम बनाने के लिए उपयुक्त घोषणा और प्रवृत्तियों से लैस करने की आवश्यकता भी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। गतिविधियों को पूरा करने के लिए पालन करने हेतु कौन से चरण हैं? उत्तर है, एक प्रमुख संकल्पनाओं के संदर्भ में अध्याय इकाई का वर्णन करें।
स्कूल और सुविधाओं, बच्चों और उनकी आवश्यकताओं सहित संदर्भों का वर्णन करें। प्रत्येक पाठ के लिए सीखने के उद्देश्य लिखें। सीखने के उद्देश्य के अनुरूप पाठ इकाई योजना को डिजाइन करें। सीखने के उद्देश्य के अनुरूप पाठ इकाई योजना को डिजाइन करें। विभिन्न सरोकारों, जेंडर, कला, समावेशी जहां कहीं भी संभव हो उसको जांच करें और एकीकृत करें। नंबर छः, आवश्यक आकलन प्रारूपों नियोजित और डिजाइन करें। अध्याय सात, अध्याय का प्राप्त किया जा सकने वाले सीखने के प्रतिफलों के साथ मिलान करें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।